नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं क्या भारत में पुलिस का दुरुपयोग बढ़ता जा रहा है, मतलब कि पुलिस को जो पॉलिटिशियंस हैं अपने फायदे के लिए यूज कर रही हैं, जहां पर पुलिस को एक तरीके से इक्वालिटी, एक फेयरनेस के लिए जाना चाहिए, एक न्याय के लिए जाना चाहिए, वहां पर जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं या पॉलिटिशियन जो हैं वो अपने फायदे के लिए यूज करके एक तरीके से उनका कठपुतली उनको बना के रख दिया है। जहां पर न्याय की बात नहीं हो रही है, अपनी दुश्मनी वो निकाल रहे हैं। तो आज हम अपनी इस वीडियो में इसी चीज को डिस्कस करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए आप लोगों को बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो वहां से आप लोग जो इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हाल ही में जैसे आपको पता है कि Punjab Police के द्वारा एक राजनेता है, BJP के हैं, आ, क्या नाम है उनका, तेजिंदर पाल बग्गा, उनको गिरफ्तार कर लिया गया दिल्ली में। कौन ने, किसने गिरफ्तार किया? Punjab Police के द्वारा। अब जब Punjab Police के द्वारा गिरफ्तार किया गया जो BJP के जो नेता हैं, फिर यहां पर Delhi Police द्वारा एक एफआईआर दर्ज कर ली गई kidnapping की। kidnapping की किसके खिलाफ? वो भी पुलिस टीम के खिलाफ, Punjab Police टीम के खिलाफ। ये कमाल की बात हो रही है, मतलब एक पुलिस दूसरी पुलिस के खिलाफ जो है वो यहां पर मामला दर्ज कर रहे हैं। कितनी ही इंटरेस्टिंग बातें हो रही हैं हमारे देश के अंदर। तो ये सब चीजें हो रही हैं। इसके अलावा ये अकेला ये केस नहीं है। आप सोच रहे हो कि क्या अभी जहां पर पुलिस के द्वारा, जो Punjab Police के द्वारा जाके दिल्ली से एक तेजिंदर पाल बग्गा नाम के जो BJP के कार्यकर्ता हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया, केवल यही एग्जाम्पल नहीं है। मैं बात करता हूं असम की जो पुलिस है वो गुजरात में आती है और जिग्नेश मेवानी जो गुजरात में एक पॉलिटिशियन है उनको गिरफ्तार करके वो लेके जाते हैं। तो यहाँ पर दोनों ही आप सोचेंगे कि क्या आम आदमी पार्टी जो है वो पंजाब के अंदर है वो यूज कर रहे हैं, क्या BJP यूज नहीं कर रही? भाई कर सभी रहे हैं, ऐसा नहीं है कि एक ही पार्टी करी, कर सभी रही है। जहां पर हमारे लिए पुलिस है कि जनता के लिए, जनता की सुरक्षा के लिए उनको न्याय मिलेगा, उनके साथ फेयरनेस, इक्वालिटी बर्ताव किया जाएगा, उस पुलिस का यूज पॉलिटिशियन चाहे वो कौन सी भी पार्टी का हो उनका दुरुपयोग कर रहे हैं। अब देखिए जैसे ही गिरफ्तार होते हैं इसके बाद एक विवाद आ जाता है हमारे सामने। विवाद ये कि पुलिस का अधिकार क्षेत्र और एक अंतरराज्यीय पुलिस सहयोग, यहां पर इसको लेकर एक बहस छिड़ जाती है। मतलब कि पुलिस का अधिकार क्षेत्र कितना होना चाहिए, हर एक राज्य की अपनी अपनी पुलिस होती है, उनके अंडर ही वो काम करती है। तो एक दूसरा राज्य, जैसे ये ए हो गया, एक दूसरा राज्य हो गया इसी के साथ टच करता हुआ ये बी हो गया। अब यहां पर एक पुलिस दूसरे एरिया में जाती है तो क्या वो जा सकती है, या फिर उसको जाने के लिए कौन कौन सी चीजों की जरूरत पड़ी है, क्या फिर उसको कोई कोर्ट का आदेश चाहिए होता है, या फिर यहाँ पर इस क्षेत्र में आने के बाद यहाँ की पुलिस को इन्फॉर्म किया जाना चाहिए। इन तमाम बातों की एक बहस आ जाती है हमारे सामने।
अब यहाँ पर जैसे ये बात लिखी गई है, जैसे पुलिस का काम होना चाहिए था कि यहाँ पर इक्वालिटी हो, फेयरनेस हो हर चीज के अंदर, वो एक जो मुद्दा होना चाहिए था न्याय का पुलिस को लेकर, आज वो मुद्दा जो है राजनीतिक प्रतिद्वंदी का विषय बन गया है। मतलब जो राजनेता है अपनी दुश्मनी निकालने के लिए पुलिस का यूज कर रहे हैं। कितनी ही ज्यादा गलत चीजें हो रही हैं हमारे सामने, जहां पर पावर का यूज किया जा रहा है बहुत ही गलत तरीके से, पुलिस को भेजा जा रहा है, पकड़ के लाया जा रहा है, क्योंकि तेजिंदर पाल बग्गा ने कुछ गलत बोल दिया या फिर गलत क्या एक टिप्पणी कर दी थी जो सीएम, दिल्ली के जो सीएम है अरविंद केजरीवाल, तो यहाँ पर उनके खिलाफ ये सब चीजें हो गई। या फिर एक यही पार्टी नहीं है, जैसे मैंने कहा कि काफी सारी पार्टीज जिन जो सत्ता के अंदर हैं, ऑब्वियसली वो पावर का ऐसे यूज कर रही हैं, जनता का वहां पर भलाई नहीं हो रही। अब बात करते हैं कि अंतर्राज्यीय गिरफ्तारियों की प्रक्रिया। अब ये तो हो गया, अब हमारे सामने आता है कि इस चीज को समझे कि क्या होता है Inter-State Arrests. अब जैसे मैंने कहा भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंदर तीन सूचियां आती हैं, कौन सी? राज्य सूची, समवर्ती सूची और एक केंद्र सूची। राज्य सूची के अंदर जो है उसकी प्रविष्टि संख्या यानी नंबर टू के अंदर पुलिस जो है यहां पर दिया हुआ मिलेगा आपको, जिसका मतलब है कि राज्य सूची में रखा गया उस पुलिस को, यानी राज्य जो है पुलिस से रिलेटेड कोई भी कानून बना सकती है। जैसे कि आप किसी भी पुलिस के अंदर, मतलब किसी भी राज्य के अंदर देखते हैं, जैसे राजस्थान में तो राजस्थान के सब इंस्पेक्टर के फॉर्म वहां पे निकलते हैं, कांस्टेबल के वहां से निकलते हैं, तो राजस्थान के लिए वो पुलिस हो जाती है। तो यहाँ पर ये ऐसा माना जाता है कि कानून की यही मंशा रही है कि जो विशेष राज्य में अपराधी है तो उसी राज्य की पुलिस के द्वारा उसको गिरफ्तार किया जाना चाहिए। तो ये वाली जो एक तरीके से जो मंशा रही है। लेकिन कभी-कभी होता है कि कुछ परिस्थितियों में कानून एक राज्य, एक राज्य की जो पुलिस है दूसरे राज्य में आरोपी को गिरफ्तार करने की अनुमति देता भी है। ऑब्वियसली ये जो चीजें हमने देखे हैं वो होता भी है। अब बात करते हैं, अब कोई भी पुलिस जो है वो दूसरे राज्य में जा रही है तो उनके पास क्या होगा, जो कोर्ट है, जो कॉम्पिटेंट, जो सक्षम कोर्ट है, उनके द्वारा एक वारंट होगा, वो वारंट उनको दिया जाएगा, या फिर वो बिना वारंट के भी जा सकते हैं, लेकिन वहां पर जाने के बाद उनको वहां की जो स्थानीय पुलिस है उनके बारे में सूचित करना होगा। और देश भर में ऐसा नहीं है कि यही एक मामला जो हमें देखने को मिला, बहुत सारे मामले होते हैं देश भर में राज्य पुलिस बल नियमित, लेकिन वो एक आमतौर पर सहमति से हो रहे होते हैं। अब यहाँ पर नियमित रूप से अन्य राज्यों में गिरफ्तारी करते भी हैं, बहुत एक नॉर्मल रूटीन होता है ये। सामान्य तौर पर यह कार्य स्थानीय पुलिस की सहायता से किया जाता है, लेकिन कभी-कभी ऐसे मामले होते हैं कि गिरफ्तार कर लिया किसी पर्सन को, फॉर एग्जाम्पल हरियाणा से पुलिस जाती है, हरियाणा से पुलिस जाके वो राजस्थान में किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करके ले आती है, ये तो सहयोग से भी हो जाता है राजस्थान की पुलिस से, लेकिन कभी-कभी वो गिरफ्तार करके जब वापस ले आती है तो बाद में बता भी देते हैं कि भाई हमने यहाँ से एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया, वो सूचित भी किया जाता है वहां पर। तो ये एक नॉर्मल रूटीन सा चलता रहता है।
अब यहाँ पर कानून की बात करते हैं कि, कि कोई कानून है, कोई बात लिखी हुई है हमारे संविधान में या कानून के अंदर कहीं पर कुछ ऐसा चीज लिखा हुआ है, कोर्ट इसके बारे में क्या कहते हैं, तो एक एक करके इनकी बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल CrPC की Section 79 की बात करते हैं। इसने कहा है 79 CrPC की Section 79 में बात बोली गई है, जो सक्षम अदालत है, सक्षम बोले तो जिनके पास पावर है, जिनके पास अथॉरिटी है, वो वारंट जारी करेंगे और वारंट जारी करने के बाद जो है वो एक पुलिस दूसरे दूसरे एरिया के अंदर जाके या फिर कहेंगे दूसरे राज्य के अंदर जाके वहां पर गिरफ्तारी वो कर सकते हैं। और यह धारा ऐसी गिरफ्तारियों के लिए विस्तृत प्रक्रिया निर्धारित करती है। हालांकि जहां तक वारंट के बिना की बात है कि भी अगर वारंट नहीं मिला तो क्या होगा, देखिए दो एक अपराध होते हैं, एक कॉग्निशिएबल होता है, एक नॉन कॉग्निशिएबल होता है। एक बिना वारंट के गिरफ्तार किया जा सकता है, एक वारंट के साथ गिरफ्तार किया जाता है। इसके ऊपर भी मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है, अगर आप सर्च करेंगे या फिर इसी चैनल के ऊपर अगर आप जाके देखेंगे व्हाट इज एन FIR, ये करके आपको एक वीडियो मिलेगी जिसके अंदर आपको FIR से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मैंने दी है। तो वहां पर आप समझेंगे वारंट किसके लिए चाहिए होता है और वारंट किसके लिए नहीं भी चाहिए होता है। तो यहाँ पर जो वारंट के बिना जो गिरफ्तारी होती है उसके बारे में कुछ ज्यादा चीजों को स्पष्ट नहीं किया गया है, उसकी डेफिनेशन कहीं नहीं दी गई है। CrPC की Section 48 पुलिस को शक्तियां देती है, पावर देती है कि भाई जाकर गिरफ्तार कर सकते हो, लेकिन यहां पर उनको परिभाषित नहीं किया गया है, उनकी एक पर्टिकुलर डेफिनेशन नहीं है। जैसे कि Section 48 के अनुसार यह कहता है कि एक पुलिस अधिकारी बिना वारंट के किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार करने के उद्देश्य से, अर्थात जिसे गिरफ्तार करने के लिए उसे अधिकृत किया गया, मतलब कि उसे गिरफ्तार करना ही है, तो भारत के किसी भी स्थान पर, ध्यान से सुनना, भारत के किसी भी स्थान पर ऐसे व्यक्ति का वो पीछा कर सकता है। मतलब कि उसे गिरफ्तार नहीं किया गया, उसके पास उसको गिरफ्तार करना है पुलिस अधिकारी को, तो वो कहीं पर भी छुपा है तो जाकर भैया उसका पीछा करिए और आप उसको गिरफ्तार करके लाइए। लेकिन यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट आ जाती है ये वाली बात, पीछा कर सकता है मतलब वो तो कहीं पर भी किसी भी राज्य में होगा। मतलब यहां पर हरियाणा का एक पुलिस अधिकारी राजस्थान में जाता है, वो किसी भी इंसान को, मतलब कि जिसको गिरफ्तार करना है ऑब्वियसली उसको गिरफ्तार करके लेके आता है, तो राजस्थान की पुलिस का क्या काम रह जाएगा? इनके पास भी तो कुछ काम है भाई। क्या हरियाणा ही पुलिस रह जाएगी पूरे भारत के अंदर? या फिर बात करूं Punjab Police की या महाराष्ट्र पुलिस की या उत्तर प्रदेश पुलिस की, तो यहां पर सबको अपने अपने काम डिवाइडेड है। वो अगर वो अपने अकॉर्डिंग करेंगे तभी सिस्टम चल पाता है। हर कोई एक दूसरे के काम में इंटरफेयर करने लग गया तो फिर तो होश-पोश हो जाएगा, काम ही नहीं चलेगा ऐसे तो। तो यहां पर यह बात जो लिखी गई है वो विवादित है कि पीछा करना, इस शब्द का अर्थ किसी अन्य राज्य में पीछा करना है या किसी ऐसे आरोपी पर लागू होता है जो दूसरे राज्य में रह रहा है और जांचकर्ताओं के साथ सहयोग नहीं कर रहा है। तो यहां पर बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, इसको लेकर अभी क्लियरिफिकेशन नहीं है। आप कहना क्या चाहते हैं, पीछा कर सकते हैं तो कहां तक क्या, फिर इसको एक डेफिनेशन में बताइए। तो ये चीजें नहीं है हमारे पास।
अब बात करें कि हमारे संविधान के आर्टिकल 22 के क्लोज 2 में, जिसमें बोला गया कि प्रत्येक व्यक्ति जिसे गिरफ्तार किया जाता है उसे हिरासत में रखा गया है तो उसे 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। अब यहाँ पर जो मजिस्ट्रेट के सामने पेश करने का जो टाइम होता है वो 24 घंटे होता है, लेकिन लाने ले जाने का समय शामिल नहीं होता। मतलब कि भाई एक पुलिस अधिकारी लेके जा रहा है, यहाँ पर मजिस्ट्रेट है, इसको लेके जा रहे हैं, तो ये जो टाइम यहाँ से ले जाने का लगा यहाँ तक, ये काउंट नहीं होगा। मान ले कि यहाँ पर आधा घंटा लग गया या एक घंटा लग गया, ये एक घंटा काउंट नहीं होगा यहाँ पर। और इसके अलावा ऐसे किसी भी व्यक्ति को मजिस्ट्रेट के अधिकार के बिना उक्त अवधि तक हिरासत में नहीं रखा जाएगा। CrPC की सेक्शन 56 और 57 में ये भी बातें बोली गई हैं। अब बात करते हैं कि न्यायालय जो कोर्ट है वो क्या कहते हैं इसके ऊपर। देखिए, वर्ष 2019 में Sandeep Kumar versus government of NCT of Delhi एक केस हुआ था। उस केस में दिल्ली हाई कोर्ट ने कुछ बातें बोली थी, कुछ दिशा निर्देश जारी किए थे, कुछ रेगुलेशन बताए थे वहां पे अरेस्ट को लेकर, गाइडलाइंस बताई थी। तो इन्होंने कहा था कि न्यायालय द्वारा यह कहा गया था कि एक पुलिस अधिकारी को किसी भी को किसी अभी अपराधी को गिरफ्तार करने तो किसी दूसरे राज्य में जाना होता है, ऑब्वियसली काम हो सकता है, जाना पड़ सकता है। तो वहां पर क्या होता है कि वो अपने वरिष्ठ अधिकारी से लिखित या फिर फोन पर अनुमति उसे लेनी होगी। एक तो ये बात। दूसरी कि पुलिस अधिकारी को इस तरह के कदम के कारणों को लिखित रूप से दर्ज कराना होगा। हाँ, लेकिन जो एक इमरजेंसी हो जाती है, इमरजेंसी मामलों को छोड़कर, जहां पर आ, कोई इमरजेंसी है उसको जाना ही, गिरफ्तार करना है, उनको छोड़कर बाकी के लिए जो न्यायालय है, जो कोर्ट है, उनसे गिरफ्तारी का जो वारंट है वो प्राप्त करने का उन्हें कोशिश करनी चाहिए। दूसरी बात, ये बात बोली गई है दूसरे राज्य का दौरा करने से पहले पुलिस अधिकारी को उस स्थानीय पुलिस स्टेशन से संपर्क स्थापित करने का प्रयास करना चाहिए जिसके अधिकार क्षेत्र में वो जांच करने का संचालन करता है। तो ये सब चीजें करनी चाहिए, ये बात बोली गई है 2019 में जो केस हुआ था दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा। अब यहां पर जो ये गाइडलाइंस की बात की गई है, दिशा निर्देश की, तत्काल मामलों में एक अपवाद है, यानी अगर कोई इमरजेंसी आ जाती है, कोई अर्जेंट केस आ जाता है, तो वहां पर ये सब चीजें जो है वो ठंडे बस्ते में चली जाएंगी, उनको एक बार साइड में हटा दिया जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल जो इमरजेंसी है, जो अर्जेंट केस है, आप उसको पहले कंप्लीट करिए, बाद के काम को फिर से, मतलब ये जो काम है उसको बाद में कर लिया जाएगा। ये सब चीजें भी बोली गई हैं। अब आगे की राग है, देखिए सर्वोच्च न्यायालय ने भी ये बात मानी है, यानी सुप्रीम कोर्ट ने भी मानी है कि जो राजनेता हैं ऑब्वियसली वो इंटरफेयर तो करते हैं, जो एक निष्पक्ष जांच होनी चाहिए उसके अंदर वो बाधा तो डालते ही डालते हैं, ये खुद सुप्रीम कोर्ट ने बोला है। और इसके अतिरिक्त जो एक द्वितीय प्रशासनिक आयोग ने यह भी उल्लेख किया है कि बढ़ते राजनीतिक हस्तक्षेप ने इसकी जवाबदेही का लाभ उठाया और राजनेता व्यक्तिगत और राजनीतिक लाभ के लिए पुलिस का उपयोग कर रहे हैं। डेफिनेटली हमारे देश के अंदर जो ऐसे आप पुलिस देख रहे हैं उसका एक कहीं ना कहीं मिसयूज हो रहा है।
जहां पर पुलिस को जनता के लिए काम करना चाहिए था, आज पुलिस पॉलिटिकल्स या पॉलिटिशियंस उनके हाथ की कठपुतली बनते जा रहे हैं और उनकी दुश्मनी को पूरा करने के वो यू काम आ रहे हैं। और इस प्रकार बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है कि आप पुलिस रिफॉर्म्स को लेकर आए। खैर पुलिस रिफॉर्म को मैं यहाँ पर डिस्कस नहीं करूंगा, पुलिस रिफॉर्म भी एक काफ़ी बड़ा एक इशू हो जाता है हमारे सामने, ये टॉपिक हो जाता है, उसको एक अलग वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये पूरा जो लेक्चर है, ये पूरा जो वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो समझ में आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और फिर से बता देता हूँ, पीडीएफ के लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम में एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो बेशक शेयर कर दीजिए चैनल को भी एज वेल एज वीडियो को भी, क्योंकि इससे मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और अच्छी अच्छी वीडियोज़ बनाने का भी। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.